नमस्कार दोस्तों, स्वादत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के विवानन क्षेत्र में हो रहे हैं एक बड़े बदलाव की बारे में। हाल ही में भारत को साथ नए हवाय दे मिल्ले वाले हैं जो देश के याताया और परेटन को नया आयाम देंगे। ये खबर न सिर्फ यात्रियों के लिए बलकि पूरे देश की अर्थ ब्यवस्था और विकास के लिए भी बेहत महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए जानते हैं इस बड़ी खबर के बारे में विस्तार से भारत की ओवराल ग्रोफ और एम्प्लोइमेंट जनरेशन को भी गति दे रही है। भारत का विमानन छेत्र पिछले कुछ वर्षों में तेजी से बड़ा है। यात्रियों की संख्या लगातार बढ़ रही है और सरकार भी हवाई यात्रा को और अधिक सुलब बनाने के लिए कई योजनाएं लागू कर रही है। नए हवाई अड़ों के बनने से छोटे शहरों और कस्बों को भी बहतर कनेक्टिविटी में देखी। जिससे देश के हर कोने तक हवाई यात्रा की पहुँच आसान। इन साथ नए हवाई अड़ों की स्थापना से कई नए रूट्स खुलेंगे और देश के कई हिस्से अंतरराष्ट्रियों और घरेरू यात्राओं के लिए बहतर तरीके से कनेक्ट हो जाएंगे। इन हवाई अड़ों की लोकेशन की बात करें तो ये ज़्यादा तर उन क्षेत्रों में बनाये चारे हैं जहाँ परेटन और व्यापार की बड़ी संभावना आएं इनमें उत्तर पूर्वी राज्यों, दक्षनी भारत के कुछ प्रमुक शहर और मध्य भारत के कुछ एहम इन नए हवाई अड़ों के बनने से ना केवल यात्री सुविधाय बढ़ेंगी, बलकि लाखों लोगों के लिए रोजगार के नए अवसर भी पैदा होंगे। भारत के कई पर रिटन स्थलों तक पहुँचना पहले कठिन होता था, लेकिन अब इन नए हवाई अड़ों से वहाँ आसान हो जाएगा, इसके अलावा व्यापार के लिए भी ये एक बहतरी नवसर है, व्यापारियों और उद्जोग पतियों को बहतर कनेक्टिविटी के साथ अपने व्यवसायों को तेजी से बढ़ाने का मोख भी देगा, भारत सरकार की उड़ान योजना जिसका उद्देश छोटे शहरों और ग्रामेर क्षेत्रों को हवाई यात्रा से जूड़ना है, इन नए हवाई अड़ों के साथ और भी प्रभावी हो जाएगी, इस य यह कदम न केवल देश की आर्थिक प्रगति के लिए एक बड़ा कदम है, बलकि आम जनता के लिए भी एक बड़ी सुविधा साबित होगा, अगर आपको यह जांकारी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना झानेवा